जैसे जैसे हिमाचल में पंचाइती राध चूनाँ में नजदिक आ रहे हैं वैसे ही कगए संगठन और लोग इन चूनाबों की तयारियों में चुचचुके हैं उसी तर्श पर कॉंग्रेस का राजीव गांधी पंचायती राज संगटन भी अब पंचायत चुनाबों की तयारियों में चुट चुका है राजीव गांधी पंचायती राज संगटन के प्रदेश समनंब्यक दीपक राटोर ने बिलासपुर में पत्रकार भाड़ता का आयोजन किया जिसतरान उन्होंने प्रदेश सरकार पर कई आरोप भी लगाए उन्होंने कहा कि पिछले कुछ समय से हिमाचल प्रदेश में दिन प्रति दिन COVID-19 के मामले बढ़ते जा रहे हैं और प्रदेश सरकार द्वारा लिये गए निर्ने जैसे प्रदेश में जन्मेंच का होना और परिटकों को हिमाचल में बिना गैटलाइन और बिना टेस्ट कर वहीं दीपक राठोर ने कहा कि आने बाले समय में हिमाचल प्रदेश पंचायती चुनाब होने हैं और 68 लाग की अवादी बाले इस प्रदेश में 40 लाग बोडर हैं और अगर उन में से 30 लाग बोडर भी अपना बोड डालने के लिए आते हैं तो प्रदेश सरकार की इसके लिए किस तरह की तयारियां रहेंगे ताकि लोग इस बिमारी से संक्रमित ना हों क्योंकि अवे तक हिमाचल प्रदेश में कोविट 19 से संक्रमित होने बाले लोगों का आंकड़ा 41,000 पार कर चुका है और 635 के करेब लोग इस बिमारी से अपनी जान कवा चुके हैं चुनाब की तिधियां घोषित करने से पहले और चुनाबों में जाने से पहले प्रदेश सरकार इसके ऊपर पूरी जानकारी दे और करोनल संक्रमन के प्रति अपनी तैयारियों का बखान चंता के सामने करे ताकि कोई भी बोटर इस बिमारी से संक्रमित ना हो विश्ताम शाय पहिंग नहीं है तो हमने दिखा ती आखुटी नहीं हमने कारों एक लिए थे जसे जनुक होना गना को अच्केल बेडिन के लेए उनको नेज़ा नहीं भंडेटर के अपने आना उसका भी गडांप एक हमारे नारों संक्रीषते मरपरश के दरे में इस से जो तो हमें एक डौट है, हमें शक है जिवांदी पिंचाइट स्रहन के जो है, हम भी माना है कि आपने में पिंचित होंगे, अर्सक्राइट की पोपुलिशन नहीं में चलब पछे हैं, लग चासलाइट हमारे पास यहां होगों है, और वोटर तीस लख लोग करने जाते हैं, हमा करने जाते हैं, कोई जो हमारा वोटर को संकत नहीं हो, इस चीज की बंती लेने के लिए हम अपमाज हम से सारफ दवा लें, क्यूंकि हम नहीं जाते हैं, जिसकी बजाए से जिवांदा का लाह माज़र प्रश्म में फुलूं करने पिया है, और लुक्षिस का पस जैस भी हो को अपमाज़ हम भी